बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर में एक मोटर बोट है और the motor boat is starting from rest on a lake and accelerates in a straight line at a constant rate of 3 metre per second square for 8 second. तो ये सब सम्स में ना, अ, जब भी यूनिट ऐसा हो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, बराबर है, तो ये आपका एसेलरेशन होता है। नंबर के पीछे जो यूनिट होता है ना, यूनिट कभी-कभी ना सम समझ में आता नहीं है कि, अ, दिया गिवन क्या है, तो उसमें घबराने वाली बात नहीं है। जो भी नंबर्स दिए हैं नंबर्स के पीछे का यूनिट देखने का, तो यूनिट अगर मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हो, मीटर अपॉन सेकेंड स्क्वायर ऐसा कुछ भी हो, तो वो होता है एसेलरेशन। अगर सिर्फ मीटर पर सेकेंड है तो वो है स्पीड, बराबर, स्पीड वेलोसिटी ये सब होता है। और सिर्फ सेकेंड है नंबर के पीछे तो वो है हमारा टाइम। तो इसमें यही बोल रहा है कि भाई एक मोटर बोट है जो रेस्ट से स्टार्ट कर रहा है, बराबर। अब ये सब में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है बच्चों, ये वर्ड रेस्ट। अब ये याद रखो, जब भी कोई चीज़ रेस्ट से स्टार्ट करता है तो हमें एक चीज़ मालूम पड़ जाता है कि उसका जो इनिशियल वेलोसिटी है, बराबर, इनिशियल वेलोसिटी, अगर तुमने ये सम्स किए रहेंगे ना, अ, थियोरी में, तो यहाँ पर एक v के बारे में देखा रहेगा, एक u के बारे में देखा रहेगा। ये हमारा फाइनल वेलोसिटी होता है, ये हमारा इनिशियल वेलोसिटी होता है, ठीक है। तो जो इनिशियल वेलोसिटी होता है वो ज़ीरो होता है। कब? जब कोई भी ऑब्जेक्ट रेस्ट से स्टार्ट करता है। तो ये बात एकदम याद करके रख लो आप लोग कि अगर कहीं पर भी दिया है कि ऑब्जेक्ट रेस्ट से स्टार्ट कर रहा है तो एक चीज़ भले वो दिया नहीं होगा उसमें, लेकिन हम लिख सकते हैं कि u क्या होगा, ज़ीरो हो जाएगा। अच्छा, एसेलरेशन, और वो यूनिफॉर्मली एसेलरेट करता है 3 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, अ, से, और टाइम है 8 सेकेंड्स। तो इसमें पूछ ये रहा है कि भाई वो डिस्टेंस कितना कवर करेगा या डिस्प्लेसमेंट कितना कवर करेगा। ये दोनों में से कुछ भी पूछा हो तो हम आंसर दे सकते हैं। अब हमारे पास कुल 3 इक्वेशंस थे। एक था हमारा v is equal to u plus A T, एक था हमारा s equals to U T plus half A T square, और एक था हमारा v square equals to u square plus two A S. ये तीन इक्वेशंस थे, बराबर। इसमें ये आपका जो होता है ना, ये डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट s होता है, u initial, v final, a acceleration, a हमारा एसेलरेशन होता है, बराबर। ये सारी चीज़ें हैं। तो इसमें से हम कौन सा यूज़ करके ये इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखो बच्चों, डिस्टेंस कवर्ड। डिस्टेंस कवर्ड यानी आपको कहीं ना कहीं एस को फाइंड करना है। डिस्टेंस कवर्ड यानी एस को फाइंड करना है, डिस्टेंस दे या डिस्प्लेसमेंट दे। तो मुझे ये तो फाइंड करना है, तो मैं जाता हूँ ये इक्वेशन में। ऐसे तीन इक्वेशन है, 1, 2 और 3, दो जगह पर एस है, एक ये में, इसमें और एक इसमें। या तो मैं इसको यूज़ कर सकता हूँ या तो इसको यूज़ कर सकता हूँ, दोनों में से किसी भी यूज़ करके मैं आंसर को फाइंड कर सकता हूँ। देखता हूँ कि क्या इससे मेरा आंसर आएगा। तो क्या मेरे पास u का वैल्यू है? हाँ, u का वैल्यू 0 है।
टी का वैल्यू है, हाँ टाइम एट सेकेंड है, हाफ तो नंबर है, ए, ए का वैल्यू है थ्री है और टी का वैल्यू अगेन है, तो यस मैं सेकेंड वाला यूज़ कर सकता हूँ। क्या मैं थर्ड वाला भी यूज़ कर सकता हूँ? तो यहाँ पर वी का वैल्यू नहीं है और एस का वैल्यू नहीं है, तो ये इक्वेशन में दो बराबर दो जान है, दो टर्म्स हैं, उन दोनों टर्म्स का वैल्यू नहीं है। तो एक इक्वेशन में अगर दो अननोन हो तो हम उसको यूज़ नहीं करते। और ये इक्वेशन में देखोगे तो सिर्फ एक अननोन है, कौन? एस अननोन है, बराबर है। तो you can use, uh, second equation. तो सेकंड इक्वेशन यूज़ करके हम लोग आंसर फाइंड कर लेंगे। तो यहाँ पर सोल्यूशन में S is equal to U T plus half A T square, U हमारा ज़ीरो है तो ज़ीरो इंटू टी यानी eight plus half A three है और टाइम एट है, एट का स्क्वायर ले लेंगे इधर क्योंकि टाइम का स्क्वायर है। तो ये तो पूरा ज़ीरो हो जाएगा, सिर्फ क्या बचा, हाफ बचा, इंटू थ्री बचा, इंटू एट इंटू एट, तो टू वन ज़ा टू फोर ज़ा, तो ये एट फोर ज़ा thirty two, thirty two into three, ठीक है, थर्टी टू इंटू थ्री हो जाएगा और थर्टी टू थ्री ज़ा कितना हो जाएगा, नाइन्टी सिक्स, और एस है ना डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट, तो ये मीटर में आ जाएगा, तो इस तरह से आ गया नाइन्टी सिक्स मीटर, ठीक है। तो ये था हमारा सम, अ, क्वेश्चन नंबर फोर।